हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए, बहुत सारे लोगों ने comment किया था, तो मैंने सोचा था कि मैंने कहा था कि आपको मैं जो अगली वीडियो आएगी उस पर मैं आपको पूरी जानकारी बता दूंगा, क्योंकि comment पे रिप्लाई देना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगर आप टेलीग्राम पे आकर comment करते हैं तब तो आपको रिप्लाई मिल जाता है, लेकिन अगर आप यूट्यूब के डायरेक्ट में comment करते हैं तो आपको रिप्लाई मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कहाँ कहाँ मैं comment देखूँ जहाँ पर मुझे नज़र आ जाता है, क्योंकि टेलीग्राम पर मैं ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, तो वहाँ पर कोई comment करता है तो वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई दे देता हूँ। इसलिए आपको बोलता हूँ कि टेलीग्राम से आप सभी को जुड़े रहना है। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम बता रहे हैं कि कानपुर यूनिवर्सिटी सभी छात्र ध्यान दें, रिजल्ट में detained likhkar a raha hai. अगर आप रिजल्ट ओपन करते हैं तो आपका सब कुछ सही है, बैक पेपर भी नहीं लगा है, बैक भी नहीं लगा है, उसके बावजूद भी आप पास भी हैं, उसके बावजूद भी यहाँ पर रिजल्ट में detained लिख कर आ रहा है। कैसे ठीक होगा Csjmu result detained problem कैसे सही होगा, इसके बारे में फुल जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं, ऑल पे Click करें, इससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं बहुत सारे लोगों ने comment किया है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि सर मैं सारे सब्जेक्ट में पास हूं पर रिजल्ट में detained लिख कर आ रहा है, प्लीज़ सर बताएं। उसके बाद से यहाँ पर भी इन्होंने लिखा है, वही लिखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा आ रहा है। उसके बाद से यहाँ पर बैक पेपर का रिजल्ट कब आएगा, तो मैंने अभी बोला है अभी प्राइवेट का नहीं आया है तो बैक पेपर का कैसे आ जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर भी टेलीग्राम पे भी लोगों ने comment किया कि सर रिजल्ट में detained likhkar a raha hai, इसे क्या मतलब है होता है। उसके बाद से यहाँ पर यूट्यूब पे comment किया है, मैंने इनको रिप्लाई भी किया था। यहाँ पर देख सकते हैं, भाई मैं सारे सब्जेक्ट में पास हूँ लेकिन रिजल्ट में detained लिखकर। उसके बाद से यहाँ पर नीचे आएंगे तो नेक्स्ट वीडियो मंडे को मैंने बोला था कि आ जाएगी, तो फाइनली आज मंडे ही है। उसके बाद से यहाँ पर एक भाई ने यहाँ पर रिप्लाई दिया है कि मेरे में भी यही वाली यही दिखा रहा है, मेरे में भी यही दिखा रहा है। तो आप देख सकते हैं ये प्रॉब्लम तो इन्होंने एक बंदे ने यहाँ पर comment किया है, comment ये किया है कि इसका मतलब है कि पिछले किसी सेमेस्टर में बैक है या फिर तुम्हारा किसी सेमेस्टर किसी सेमेस्टर ने एवरेज जो परसेंटेज होता है वो 45 परसेंटेज से कम है। तो ये इस बंदे ने comment किया है। तो हो सकता है बहुत से लोग ये भी बता रहे हैं कि बैक पेपर नहीं है, बैक नहीं लगी है, फिर भी ये बता रहा, फिर भी आप लोग चेकआउट कर लेना कि अगर आप क्या बैक लगा है जो ये बंदा बता रहा है ये क्या ये सही है, इसके साथ हुआ होगा तो ये बता रहा होगा, तो आपको इसको चेकआउट कर लेना और एक बार से देख लेना कि कितने परसेंटेज 45 है या इससे कम है, आप लोग देख लेना। उसके बाद जो एक रीज़न क्या होता है, जो सही से इसका रीज़न क्या है आपको बता दूं कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है। देखिए आपको वैसे तो बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम है बता देता हूँ, जिसके कारण ज़्यादातर लोगों को यही दिखाता है कि आपके जो प्रैक्टिकल वाइबा होते हैं, प्रैक्टिकल वाइबा के जो नंबर होते हैं वो यूनिवर्सिटी तक आपके कॉलेज के द्वारा नहीं भेजे जाते हैं, तब ये प्रॉब्लम आ जाती है। क्या प्रॉब्लम मैंने बताया कि अगर आपके कॉलेज में प्रैक्टिकल वाइबा होते हैं, प्रायोगिक मौखिक परीक्षा होते हैं, उसके जो मार्क्स होते हैं, उसके जो नंबर्स होते हैं, वो कॉलेज के द्वारा यूनिवर्सिटी की साइट पर अपलोड करना होता है, तब रिजल्ट में वो जुड़ कर आते हैं। अगर वो अपलोड नहीं किया जाता है कॉलेज के द्वारा तो रिजल्ट में detained problem लिखकर आती रहती है जब तक कि कॉलेज उसका जो डेटा है वो यूनिवर्सिटी तक नहीं भेजता है। अब आपको इसका मैं प्रूफ भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अभी हाल ही में नोटिस आई थी, तो इसमें क्या बताया गया है कि जिन लोगों की जो भी प्रैक्टिकल वाइबा प्रायोगिक मौखिक परीक्षा की अंतिम तिथि को बढ़ाते हुए दस आठ दो हज़ार तेईस कर दी गई है। और नीचे क्या लिखा है साफ साफ आप देख सकते हैं कि अतः आज से अपेक्षा की जाती है प्रायोगिक मौखिक परीक्षाएं दिनांक दस आठ दो हज़ार तेईस तक संपन्न कराकर संबंधित छात्र छात्राओं के अंक विश्वविद्यालय के पोर्टल पर अपलोड करना सुनिश्चित करें। तो यहाँ पर प्रैक्टिकल वाइबा कराने के बाद उसके जो नंबर्स होते हैं वो विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड करना होता है। तो शायद आपके कॉलेज वालों ने आपके नंबर गलती से छूट गए होंगे या कुछ भी हो सकता है, तो आपके जो प्रैक्टिकल वाइबा के मार्क्स और नंबर अपलोड नहीं किए गए होंगे तो आपके रिजल्ट में ये प्रॉब्लम आती है। तो आपको करना क्या है, कॉलेज में जाकर पता करना है, कॉलेज में जाकर एक बार से चेकआउट कर लेना, पूछ लेना कि क्या ऐसी कोई प्रॉब्लम कॉलेज के द्वारा हुई है। उसके बाद से जो दूसरा तरीका है, जो मेन तरीका आपको बता देता हूँ, उससे भी आपको हंड्रेड परसेंट जो भी प्रॉब्लम है वो ठीक हो सकती है। दूसरा तरीका यह है कि दूसरा तरीका यह है कि ग्रीवेंस पोर्टल के जरिए आप अपनी जो बात है, शिकायत है, अपनी यूनिवर्सिटी तक पहुंचा सकते हैं, तो यूनिवर्सिटी को भी पता चलेगा। जैसे टेलीग्राम पे मैंने एक दिन पहले, यहाँ पर कुछ दिन पहले मैंने वीडियो डाला था, आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर वो वीडियो आपको मिल जाएगा, तो वो वीडियो को आपको देख लेना है। यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। देखिए ये वाला वीडियो है कि Csjmu यूनिवर्सिटी कम अंक फेल छात्र वैसे सभी के लिए है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो यूनिवर्सिटी ने बोला है कि आपको यूनिवर्सिटी आने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को आप देख लेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कैसे आप ग्रीवेंस पोर्टल के जरिए अपनी बात जो है यूनिवर्सिटी तक पहुँचाएंगे। इस पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है, तो ये वीडियो आपको देख लेना है। यहाँ पर आपको टेलीग्राम पे आ जाना है। टेलीग्राम पे नीचे आप जब ऊपर साइड में बहुत सारा ऊपर करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये टेलीग्राम पे आकर मुझे comment कर देना, आपको ये वीडियो मैं लिंक सेंड कर दूंगा। और साथ ही इसका जो लिंक है वो जो वीडियो आप देख रहे हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, जाकर के डायरेक्ट देख सकते हैं। ये काम आप कर सकते हैं। मैं बाकी मैंने आपको प्रॉब्लम बता दिया है कि ये प्रॉब्लम इस वजह से आ सकती है, और भी कई सारी वजह है, लेकिन जो मेन वजह यही हो सकती है, तो एक बार से आपको पता कर लेना है। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना है दोस्तों, मिलते हैं किसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।